ख़बर बादा जर्पस नहीं जांब अबिरू कस्पे के मश्री मंडी रामबक्ष तालाब के बीटे पर चल रही है जिसमें वाई से सौ मिटर की दूरी पर एक विद्याले चलता है जिसमें बच्चों को आने जाने में परिशानिया होती है जिससे विद्याले प्रवंधन समित के लोगों ने यहां से मश्री वागोस्त की दुकान हटवाए जाने की मांग किया था जिसमें आज एस्टीम नगर पंचायत अधिसासी अधकारी तैसिलदार पोके पर पहुंच कर सभी मश्री का गोस्त की दुकान पर तालाब बंद करव दिया पूरा मामला बवेरूख से है जहां कस्पे के एक कवाशिन रोड सित रामबक्स तलाब के पास मश्री वागोस्त की दुकान को बंद करवाने को लेकर सर्शती सिसु विद्या मंदिर के प्रधानाचार वासिसकों के द्वारा प्रात्ना पत्र जिलातकारी उपजलात जिला पंचायत अद्यक्ष मंदला आयुक्त को दिया गया था जिसमें आज उपजलातकारी सुर्भी सर्मा तहसिलदार अजय कट्यार नंगर पंचायत अचासी अद्कारी रामबदन यादव मौके पर पहुंचे और सभी दुकानों को बंद करने के निर्देश दिया जिस पसर कर रही थी जिसमें उनकी कहीं भी जमें नहीं थी जिसे नगर पंचायत का बुल्दोजर देख करवा महलाय रोगे लगी तबी सुर्भी सर्मा ने उन दोनों महलाओं को दिलासा दिया कि अभी तुम्हारा मकान नहीं गिरवाय जाएगा जवाब को किसी अन्य जगह आ जातकारी ने चितावने दिया कि ठेके पर साब सफाई रखें और यहां पर कोई भी विक्ति सराब पिता हुआ पाय जाएगा तो ठेका बंद करवा दिया जाएगा वहीं ठेके के अंदर एक गुम्टी भी रखी थी उसको भी बंद करने के निर्देश दिये SDM साहब आई थी क्या है पूरा मामला पूरा मामला यह है कि विद्याले का जो एक प्रापर वे है यह हमारे विद्याले से लगभग डेट सो मीटर के अंतराल पर है इसी मार्ग पर मांस मचली मुरगा दारू वाज बेंचने के ठेके यह उनीस तारिक को हम लोगों ने पूरे स्टाप के साथ माननी SDM साहब को ग्यापन दिया था कि यह दुकाने यहां से बंद कराए जाए इनकी कहीं अन्यत्र ब्योस्था की जाए इसी परिपेट चुकोले करके आज इन दुकानों के बंद करने के क्रम में माननी उपजिला अधिकारी का यहां पर आगमन हुआ था क्या निर्देशित यह दिये हैं कि जो भी सराब मचली यह सब मचली मुर्गाद की जो दुकाने थी इन पर उन्होंने ताला डलवा दिया है और मुझे अपना कांटेक्ट नंबर भी दे करके गई है कि जब भी कभी यह दुकाने ओ विलेंबर प्रक्रिया